Hello friends, welcome to my channel. तो वीडियो में bpsc teacher cut off marks के बारे में बात करने वाले हैं कि आप लोग का आंसर की आने के बाद cut off मार्क्स क्या रहने वाला है, क्या आप लोग का डिफरेंस यहाँ पर रहने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट आ रहा है कि सर cut off मार्क्स अब क्या रहने वाला है, क्योंकि आप लोग का आंसर की जारी हो चुका है, तो cut off मार्क्स में डिफरेंस रहेगा या फिर वही cut off मार्क्स रहेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ की जो आप लोग का cut off मार्क्स रहेगा, जैसा कि पहले मैंने आप लोग को दिखाया था, इससे पहले वाले जो वीडियो मैंने बनाया था उसमें cut off मार्क्स मैंने इतना शो किया था यहाँ तक, ठीक है। लेकिन जो आप लोग का ऑफिशियल आया था कि जो कुछ वहाँ पर मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स से आप लोग का cut off मार्क्स थोड़ा सा नीचे रह सकता है, ठीक है। तो हो सकता है कि आप लोग का यहाँ जो चार पाँच नंबर बढ़ भी सकता है, यहाँ पर घट भी सकता है, जैसा कि मैंने पहले भी आप लोग को बता चुका हूँ। तो जिस तरह का कटअप मैंने आप लोग को शो किया दिखाया, वही कटअप आप लोग का रहने वाला, उसमें कोई चेंजिंग फिलहाल नहीं होने वाला, ठीक है। पाँच नंबर आप लोग को यहाँ पर बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, ये पहले आप लोग को बारे में मैंने बता दिया था। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर जो नोट करने वाली कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स से जो कटअप हो सकता है कि नीचे भी जा सकता है, जैसा कि आप लोग का पहले बताया गया था, ठीक है। तो यहाँ जो जनरल कटअप मैंने आप लोग को दिखाया छियालीस से बावन में, इसमें पाँच नंबर आप लोग इंक्रीज कर लो, डिक्रीज भी कर लो। ओबीसी का भी यहाँ पर इकतालीस से पैंतालीस है, इसमें पाँच नंबर आप लोग का घट सकता है, बढ़ सकता है। एससी का भी यहाँ पर, एसटी का भी यहाँ पर जो है पाँच नंबर घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है। यही आप लोग का यहाँ पर जो कटअप रहने वाला है। आप लोग को पैनिक नहीं होना, परेशान नहीं होना है। जो कि आप लोग पहले जो कटअप दिखाया गया था वही कटअप रहेगा, थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है जो कि मैंने आप लोग को बता दिया। यहाँ जो चार से पाँच नंबर आप लोग का यहाँ पर बढ़ या घट सकता है, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स पर ही आप लोग को यहाँ पर देखना है कि वहीं से आप लोग का cut off मार्क्स थोड़ा सा इंक्रीज होगा, थोड़ा सा वहाँ पर डिक्रीज होगा, जो कि चार से पाँच नंबर के बीच में। तो कोई भी अपडेट कभी भी आप लोग का जो bpsc teacher के रिगार्डिंग कोई भी यहाँ पर जो ऑफिशियल कट ऑफ या फिर कोई भी ओएमआर सीट के रिगार्डिंग कुछ भी नोटिस आता है, मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेकर वीडियो पसंद वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट का। Thank you.